Balancing the chemical equation तो सबसे पहले हम इसे ग्रुप में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे। यहाँ पर ये एक पूरा ग्रुप है, यहाँ पर ये एक, यहाँ पर ये एक और यहाँ पर ये एक, ओके। इस तरह से हम ग्रुप में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो यहाँ देखो पी बी वन, अब जो ये टू है ये इस पूरे ब्रैकेट पर है, ठीक है, यानी कि जो भी अंदर है उस पर ये टू लागू होगा। तो एन है यहाँ पर टू, ओके। और जो ये ओ पे थ्री है, इस ब्रैकेट का मतलब होता है मल्टीप्लाई, ओके। ओ पे थ्री है और टू भी है, ओके, क्योंकि ये टू जो है ये दोनों पर है, तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, यानी कि ऑक्सीजन है यहाँ पर सिक्स, ये टू इस पूरी वैल्यू पे लागू होता है। तो एन हो गया टू और ओ हो गया थ्री टू ज़ा सिक्स, ओके। अब इस तरफ चलते हैं, पी बी है वन, ओ है वन, ये एक ग्रुप, यहाँ पे एन है वन और ओ है टू, ये दूसरा ग्रुप और ये तीसरा ग्रुप ओ है टू। अब कंपेयर करते हैं, okay. P B one, P B one नहीं करना है, एन है टू और यहाँ पर एन है वन, तो इस तरफ हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे, ओके, क्योंकि इसको टू बनाना है, तो ये टू से मल्टीप्लाई किया तो ये इस पूरे ग्रुप को करना पड़ेगा टू से मल्टीप्लाई। तो जब एन टू हो गया और ओ को, ओ यहाँ पे टू है, तो जब ये टू से मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा फोर, ओके। टू से ये पूरा ग्रुप मल्टीप्लाई किया तो एन हो गया टू, क्योंकि टू वन ज़ा टू, और ओ हो गया टू टू ज़ा फोर, ओके। अब क्या बचा, दोबारा कंपेयरिंग करते हैं, P B one, P B one, N two और एन यहाँ पर भी हो गया टू, अब ओ सिक्स है, ओके, और यहाँ पर ओ वन है, तो जो छोटी वैल्यू है उसको नहीं देखना है, हमें बात करनी है यहाँ पर, ओके। यहाँ पर टू टू ज़ा फोर और यहाँ पर हो गया ये वाला टू, तो फोर और टू कितने हो गए सिक्स, और यहाँ पर भी ऑक्सीजन है सिक्स, है ना, तो ये इक्वेशन हो गई बैलेंस। तो हमने क्या किया, इस पूरी इक्वेशन में सिर्फ एक चेंज आया कि यहाँ पे इस ग्रुप को हमने टू से मल्टीप्लाई किया, बाकी इक्वेशन में कोई चेंज नहीं हुआ है। तो ये हो गई आपकी इक्वेशन बैलेंस।